अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे और खैरियत से होंगे। आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार सी kurkure papri chaat, जो कि बहुत ही मज़ेदार बनती है और बनाना भी बहुत ही आसान है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए इस अमेजिंग सी रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है दो कप मैदा। इसको हम अच्छे तरीके से जो है वो छान लेंगे। Then ऐड करेंगे इसके अंदर one tablespoon salt, half tablespoon की इक्वल डालेंगे इसके अंदर साबुत ज़ीरा, और फिर हम इसके अंदर डालेंगे थ्री टेबल स्पून के equal oil. Normal cooking oil जो है वो मैंने यूज़ किया है यहाँ पर, आप चाहें तो यहाँ पर घी भी यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद हम इसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे यहाँ तक कि जो ऑयल है वो मैदे में अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए। और जब उसकी कुछ लुक जो है वो इस तरह से हो जाएगी, अब हम उसके अंदर ऐड करेंगे पानी, नॉर्मल जो पानी होता है टेम्परेचर पे वो, और इसकी डो जो है वो रेडी करेंगे। बिल्कुल ऐसे ही जैसे आप सिंपली आटा गूंथते हैं वैसे हम इसकी डो जो है वो रेडी कर लेंगे इस तरह से। थोड़ी सी हार्ड डो होनी चाहिए। और अब हम इसको जो है वो सेट होने के लिए छोड़ देंगे, लेकिन उससे पहले हम इसके ऊपर जो है वो थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे और ऑयल की लेयर देने के बाद हम इसको सेट होने के लिए छोड़ देंगे आधे घंटे के लिए। आधे घंटे के बाद हम काउंटर में जो है वो थोड़ा सा मैदा डस्ट करेंगे। आटा हमारा अच्छे से सेट हो चुका है। इसके गोल गोल इस तरह से हमने बॉल्स बनाने हैं, थोड़ा सा इसको रोल करना है ताकि थोड़ी सी किनारों से पतली हो जाए। आप चाहें तो सारा जो है वो बेलन से भी कर सकते हैं। और उसके बाद हमने बेलन की मदद से जो है इसकी एक बारीक सी रोटी जो है वो बना लेनी है। सिंपली आप घर में जैसे रोटी बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही। और अब इस तरह का एक कोई भी ढक्कन या फिर इस तरह का कटर लेकर इस तरह से गोल गोल आपने जो है इस तरह से शेप कट करनी है इसकी। तो ये देखिए, मैदे की इस तरह की छोटी छोटी रोटियां जो है वो बन जाएंगी। थिकनेस जो है वो आपने इतनी रखनी है। और अब हम इनको करेंगे फ्राई। तो एक पैन में मैंने ऑयल जो है वो अच्छे से गर्म कर लिया है और अब हम इसको मीडियम फ्लेम पे करेंगे फ्राई। तो वन बाय वन इस तरह से मैंने पापड़ी जो है वो ऐड की है इसके अंदर। और अब हम इनको दो से तीन मिनट के बाद इनकी साइड जो है वो चेंज कर लेंगे। स्टार्टिंग में थोड़ी सी सॉफ्ट होती हैं, लेकिन मीडियम फ्लेम में आपने इसको गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है। तो ये देखें, जब इनका कलर इस तरह से हो जाएगा तो ये थोड़ी सी क्रिस्पी हो जाएंगी, बिल्कुल जैसे पापड़ होते हैं बिल्कुल वैसे ही। तो ये देखें, अच्छे से पापड़ी जो है हमारी रेडी हो चुकी है। ऑयल जो है अच्छे से इसका छान लेंगे और उसके बाद हम इसको किसी भी टिश्यू पेपर में निकाल लेंगे। और अब मैंने यहाँ पे लिया है कुरकुरे का एक पैक रेड चिली फ्लेवर में। आप कोई सा भी फ्लेवर जो है वो यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम निकालेंगे कुरकुरे। ढेर सारे कुरकुरे जो है हम एक प्लेट में निकालेंगे क्योंकि इससे टेस्ट जो है वो बहुत ही मज़ेदार होने वाला है चाट का। और अब हम इसके ऊपर डालेंगे इस तरह से बॉयल पोटैटोज़। बारीक बारीक जो है मैंने क्यूब्स में इनको कट कर लिया है, वो डालेंगे इसके ऊपर। टमाटर डालेंगे इसके ऊपर बारीक कट किए हुए। सिंपली एक टमाटर मैंने लिया है और उसको छोटे छोटे क्यूब्स में जो है वो मैंने कट कर लिया है। और अब हम इसके ऊपर डालेंगे अनियन। यहाँ मैंने अनियन को जो है वो ठंडे पानी से अच्छे से वॉश कर लिया है, जिससे इसकी कड़वाहट जो है वो ख़त्म हो जाए। और अब हम इसके ऊपर डालेंगे बॉयल रेड बीन्स। आप चाहें तो इनकी जगह जो है जो वाइट सफ़ेद चने होते हैं वो भी बॉयल करके ऐड कर सकते हैं। दोनों का टेस्ट बहुत ही अमेजिंग आता है। और अब इसके ऊपर हम डालेंगे ढेर सारी नीमको।
और अब हम इसको कवर करेंगे जो पापड़ी हमने रेडी की थी उससे। प्लेट को अच्छे से हम इस तरह से कवर अप कर लेंगे। और आप चाहें तो जो कटोरी चाट की रेसिपी है उसको भी ट्राई कर सकते हैं। मैं लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से ज़रूर चेक कीजिएगा। बहुत ही अमेजिंग चाट बनती है। और अब मैंने इस चाट के ऊपर डाला है चाट मसाला, आप अपनी मर्ज़ी के अकॉर्डिंग जो है वो डाल सकते हैं। सेंटर में अगेन हम इन्हीं चीज़ों की फिलिंग करेंगे। थोड़े से पोटैटोस डाले हैं, टमाटो डाले हैं, उसके बाद डाला है अनियन, ग्रीन चिलीज डालेंगे थोड़ी सी, और लास्ट में हमारा सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट जो है वो डालेंगे अनार। इससे किसी भी चाट की लुक जो है वो बहुत ही अमेजिंग आती है और टेस्ट जो होता है वो भी बहुत ही मज़े का बनता है। तो ये देखें ज़बरदस्ती kurkure papri chaat जो है वो हमारी रेडी हो चुकी है। तो इसको और अमेजिंग टेस्ट देने के लिए इसके साथ हम यूज़ करेंगे मिंट चटनी। आप चाहें तो लास्ट में पापड़ी को जो है वो चटनी के साथ ट्राई कर सकते हैं और चाहें तो ऐसे भी खा सकते हैं। दोनों ही सूरतों में टेस्ट जो है वो लाजवाब आएगा, तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। जाते जाते वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नई वीडियो के साथ दोबारा मिलते हैं, तब तक के लिए आप सबको अल्लाह हाफिज़।